गुप्त सूचना के आधार पर banka पुलिस और पटना की टीम के द्वारा विदेशी शराब की बड़ी खेप जब्त की गई है। शराब की खेप पंजाब नंबर की दो ट्रक पर लोड थी, जो झारखंड से banka के रास्ते निकलने वाली थी। इसी दौरान चौकसी के चलते दोनों ट्रक के साथ चार लोग भी गिरफ्तार हो गए। दोनों ट्रक में खाली कार्टून में भरकर उसकी तह में एक हजार कार्टून शराब होने का अंदाज लगाया जा रहा है, जिसकी अनुमानित कीमत करीब नब्बे लाख रुपए बताई जा रही है। दोनों ट्रकों से शराब की पेटियां banka थाने में खाली कराई गई। वहीं पुलिस कुछ भी बताने से फिलहाल बच रही है। गुरुवार को सुल्तानगंज के अजगैबीनाथ गंगा घाट पर प्रेमी युगल घूमने के लिए गंगा तट पर पहुंचे थे। इसी दौरान प्रेमी युगल के बीच किसी बात को लेकर तीखी नोकझोंक हो गई। देखते ही देखते बात इतनी बढ़ गई कि प्रेमी ने गंगा में छलांग लगा दी, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने युवक को काफी बचाने का प्रयास किया, लेकिन तेज बहाव के कारण वो गंगा नदी में डूब गया। युवक के डूबने के बाद स्थानीय लोगों ने प्रेमिका को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। फिलहाल पुलिस उक्त डूबे हुए युवक के बारे में युवती से पूछताछ कर रही है। amarpur थाना क्षेत्र के भदरिया गांव स्थित Chandan नदी पर अवशेष स्थल का विगत छह दिनों से कानपुर आईआईटी टीम के द्वारा किए जा रहे सर्वे के छठे दिन टीम के सदस्यों द्वारा ड्रोन कैमरे से स्थल का निरीक्षण किया गया। टीम के सदस्य प्रोफेसर जावेद मल्लिक के नेतृत्व में बाईस बटे चार का ग्राफ बनाकर स्थल का बारीकी से निरीक्षण किया गया। अवशेष स्थल के उत्तर दिशा की ओर जाकर सर्वे कर जमीन के अंदर अवशेष कितनी दूर तक फैली हुई है और इसकी लंबाई चौड़ाई क्या है, यह जानने का प्रयास किया गया। जबकि पूर्व में अवशेष स्थल के डेढ़ किलोमीटर के एरिया को आइडेंटिफाई करते हुए जीपीआर मशीन के द्वारा स्थल का सर्वे किया गया था। हालांकि सर्वे स्थल पर सर्वे के दौरान जमीन के अंदर कुछ मिलने की आशंका व्यक्त की जा रही है, लेकिन इस संबंध में टीम के सदस्य फिलवक्त कुछ भी बताने से इनकार कर रहे हैं। टीम के प्रोफेसर ने बताया कि थ्री डी डायमेंशन करने के बाद फाइनल रिपोर्ट बिहार सरकार को सौंप दी जाएगी। बताते चले, भदरिया गांव में पिछले वर्ष ग्रामीणों ने छठ पर्व के अवसर पर Chandan नदी में घाट बनाने के दौरान पुराने भवनों के अवशेष को देखा था, जिस पर पुरातात्विक विभाग पटना एवं भागलपुर की टीम ने बौद्धकालीन युग के अवशेष होने की बात बताई थी। मामले को लेकर सूबे के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार स्वयं भदरिया गांव के Chandan नदी तट पर पहुंचकर मिले अवशेषों का मूल्यांकन करते हुए Chandan नदी की धार को मोड़ने का निर्देश दिया ताकि अवशेष स्थल की खुदाई हो सके। करोड़ों रुपए की लागत से नदी की धार को मोड़ दिया गया एवं बिहार सरकार के निर्देश पर कानपुर आईआईटी टीम के सदस्य विगत छह दिनों से अवशेष स्थल पर सर्वे कार्य कर रही है। इतिहासकार के अनुसार महात्मा बुद्ध भदरिया गांव में अपनी परम शिष्या विशाखा से मिलने आए थे। अवशेष स्थल पर चल रहे सर्वे कार्य से भदरिया गांव समेत आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों में खुशी की लहर देखी जा रही है।
amarpur शाहकुंड मुख्य पथ पर बंगाली टोला के समीप झपटमार गिरोह के सदस्यों ने बाइक सवार एक अधेड़ से रुपये से भरा बैग छीना और छीन कर फरार हो गए। मामले को लेकर पीड़ित अमर कुमार उर्फ बुलबुल राय ने बताया कि बुधवार की संध्या करीब चार बजे amarpur स्थित स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से उनचास हजार रुपये की निकासी की थी। रुपये को एक बैग में रखकर बाइक पर सवार होकर अपने गांव गोपालपुर जा रहा था। तभी बंगाली टोला के समीप स्थित किराना दुकान के पीछे से आ रही बाइक पर सवार दो युवकों ने मेरा बैग छीना और पवई गांव की ओर भाग गया। हालांकि मैं अपने बाइक से शोर मचाते हुए उन दोनों बाइक सवार का पीछा किया, लेकिन बाइक सवार फरार होने में कामयाब हो गया। उन्होंने बताया कि बैंक में उनचास हजार नगद समेत आधार कार्ड, पैन कार्ड, जमीन की कागजात एवं अन्य कीमती कागजात थे। मामले को लेकर पीड़ित ने थाने से न्याय की गुहार लगाई है। थानाध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली ने बताया कि आवेदक के द्वारा सूचना देने पर झपटमार गिरोह की धरपकड़ के लिए छापेमारी की जा रही है। शहर में लगे सीसीटीवी कैमरे को भी खंगाला जा रहा है। जल्द ही झपटमार गिरोह सलाखों के पीछे होंगे।
बुलबुल मेरा नाम इस गोपालपुर।
घर क्या हुआ आपके साथ?
हमारे साथ यही हुआ कि हम बैंक से उनचास हज़ार रुपया लेके निकले और स्टेट बैंक से, और वहाँ से निकलने के बाद हम गोला चौक पार किए, पंप पार किए।
कौन बैंक से? अच्छा,
पंप पार करने के बाद आ, सिंटू दुकान के पहले हमारा छीन लिया वो
कैसे छीना? पैसा कहाँ था?
बैग में।
बैग गाड़ी का हैंडल पे था?
हंडिल नहीं, हंडिल में पकड़ के ऐसे बैग पकड़ लिए थे मतलब, और वो छीन लिया। उसको पता था कि वो लगा पैसा मेरा मेरा पैसा बैंक से वहां से वो लगा हुआ है, ऐसा नहीं कि यहाँ से कोई लगाए सो बात नहीं।
ठीक।
अब वो लेके चलते फिर एकदम स्पीडे में चल गए, लेकिन कोई असर नहीं, कोई समाज भी मान के चलिए क्या करेगा, लेकिन कितना जोर से गरजे कोई नहीं बोला हमारे खिलाफ। अभी जस्ट तुरंत
अच्छा, ये जो है कि क्या क्या था आपका बैग में?
बैग में पैन कार्ड, आधार कार्ड, जमीन का रसीद और बहुत पेपर था सर, ओरिजिनल सब था। दो आदमी।
वो कौन बाइक से था?
पल्सर से, काला पल्सर था।
तब बोले ना हम काला परसल, उसका हम देखे, हमने आगे से क्रॉस किया, आप पीछे पीछे थे।
हाँ हाँ, काला पल्सर था ना, और सांवला वर्ण का स्वस्थ आदमी था।
दो व्यक्ति पवे की ओर भाग गया।
किस बैंक से पैसा निकाले थे?
हाँ, स्टेट बैंक से, amarpur स्टेट बैंक से।
सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के नारद पुल स्थित एक मोबाइल की दुकान में अज्ञात चोरों के द्वारा दीवार काटकर दुकान में रखा एक लैपटॉप, दो मॉनिटर, बीस मोबाइल सहित अन्य सामानों की देर रात चोरी कर ली गई। घटना के बाबत पीड़ित उदाड़ी गांव निवासी मनोज कुमार ने सुल्तानगंज थाने में आवेदन देकर अज्ञात चोरों के खिलाफ मामला दर्ज करते हुए दिए गए आवेदन में लिखा है कि देर शाम अपनी दुकान बंद कर घर चला गया था। सुबह जब दुकान का ताला खोलकर दुकान के अंदर प्रवेश किया तो देखा कि दुकान में सारा सामान बिखरा पड़ा है और पीछे दीवार टूटा हुआ है और दुकान का सारा सामान गायब है।